अस्सलाम वालेकुम, मैं सरवत ख़ान आपके सामने आज एक नई वीडियो के साथ में कि एक्सेल के अंदर किसी वस्तु को गुणनखंड विधि से कैसे निकाली जाती है, मतलब गुणनखंड गुणा करके कैसे किसी वस्तु का कैलकुलेशन कैसे किया जाता है वो सामने लाने वाले हैं। तो देखते रहिए हमारी वीडियोस और सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए। तो गुणनखंड विधि को पढ़ने के लिए सबसे पहले हम एक्सेल खोलते हैं। मैंने एक्सेल खोला, ये मैंने एक्सेल खोला और इसे मैक्सिमाइज़ कर लिया, बड़ा हो गया। मुझे गुणनखंड विधि समझना है, इसके लिए हमने कम से कम पाँच या छः लाइनों को सिलेक्ट कर लिया और यहाँ से मर्ज और सेंटर कर दिया। और चाहा तो यहाँ से अपने फॉन्ट का साइज़ लगभग सोलह अट्ठारह बीस जो हम चाहते हैं ले लेंगे। गुणनखंड विधि को आपको लिखना है मल्टीप्लाई रेट ऑफ, लिखा multiply M U L multiply P L Y multiply product enter. इसके अंदर लिखा है name of product, N A M E name of product, P R O product, tab मारा। Rate of product R A T E rate of O F of product P R O D U C T product and tab. तो नेम लिखा और फिर रेट लिखा of quantity of product, of product and actual price, ये हमने टाइप किया। इसके बाद इंटर मारा। इंटर मारने के बाद में अगर हम चाहें तो जो मल्टीप्लाई ऑफ प्रोडक्ट जो था इसको ठीक कर लिया जाए, मल्टीप्लाई ऑफ प्रोडक्ट, इसका जो है बैकग्राउंड चाहें तो हम इसको चेंज कर लें। ये सिलेक्ट कर लिया है मैंने इसको और हमने यहाँ पास में होम में गए और इसके उस पर्टिकुलर बैकग्राउंड को यहाँ से रंग चेंज कर लिया मैंने जो रंग चाहते हैं, और नेम ऑफ प्रोडक्ट सबको सिलेक्ट कर लिया मैंने इसको ऐसे, और पूरी लाइन फुल लाइन को सिलेक्ट कर लेंगे और यहाँ से इसका साइज़ बड़ा कर लेंगे जितना अठारह बीस जो हम चाहते हैं ले लिया। इसको हम रो एंड कॉलम पर डबल क्लिक कर लें, ये लिखा है रो एंड कॉलम, पहले होल डॉक्यूमेंट सेलेक्ट कर लेंगे और दो बार क्लिक कर लेंगे तो ऑटोमेटिक जितना बड़ा हमारे रो एंड कॉलम की आवश्यकता होगी उतना वो हमारा ऑटोमेटिक एडजस्ट कर लेगा। एडजस्ट माने समायोजन, समायोजन कर लेगा। जहाँ लिखा हुआ था नेम ऑफ प्रोडक्ट, मैंने मान लीजिए इसको जो है लिखा अरहर लिखा, A R R H A R, arhar, enter मारा। मैंने लिखा urad, U R A D urad, and लिखा मैंने मूंग, M O N G H. ये हमने दालों के नाम लिखा, सभी ये दालें हैं एग्जाम्पल। अब इनको हमने मान लिया दस किलो या हम क्वांटिटी शो कर रहे हैं, मान लिया अस्सी के जी हमने लिया के जी, और ये हमने जो लिया है ये मान लिया एक सौ बीस रुपये में हमने अरहर की दाल को लिया है मैंने, मान लीजिए ये यहाँ पास में हम रुपीज़ कर सकते हैं, जहाँ रेट लिखा है वहाँ पास आप रेट कर दें, इसको वापस बैक कर लें, मतलब एक सौ बीस में हम ले रहे हैं और अस्सी के जी। अब लैंग्वेज बहुत बेटर हो गई है कि आपने किस रेट में ले रहे हैं और कितने के जी आप ले रहे हैं क्वांटिटी। नीचे आ गए हम, इसके बाद में उड़द है, उड़द मान लीजिए आपने वो एक सौ पैंतीस में ले रहे हैं, हम ये डेमो समझा रहे हैं, ये रेट अपने हिसाब से जो वर्तमान चल रहा हो या कहीं जॉब कर रहे हों तो वहाँ अपने हिसाब से इस रेट को लिख लेंगे। हम तरीका सिखा रहे हैं कैसे इसको फॉलो करना है, मल्टीप्लाई जो रीत रिवाज है इससे कैसे हम वस्तु का जो है वैल्यू निकालते हैं वो सिखा रहे हैं। ओके, फिर टैप मारा मैंने इसको। अब मान लिया एक सौ पैंतीस रुपये किलो मिल रही है उड़द, और जो कि मैंने मतलब नाइन्टी के जी परचेज़ करा है। फिर नीचे आ गए हम, इसके बाद मूंग की दाल वो मान लिया एक सौ चालीस से मिल रही है और हम आगे बढ़ गए और मान लीजिए वो मान लिया मैंने साठ के जी परचेज़ करा मैंने। आगे बढ़ गए, इन दोनों का हमें मल्टीप्लाई निकालना है ताकि हम इस रेट का जो अमाउंट दुकानदार को पे कर पाएँ। तो इसके लिए इज़ इक्वल टू हमारा जो ये देखा जाए जो ये अमाउंट लिखा हुआ है वो बी और सी के अंदर लिखा है, तो is equal to B three में लिखा हुआ है and multiply and C three, C three, और जैसे ही इंटर मारेंगे तो इन दोनों का कैलकुलेशन मेरे सामने आ जाएगा। अगर 120 में 80 केजी लेंगे तो छियानवे सौ रुपये का खर्चा हमारा हो जाएगा। आप इसको दोबारा फार्मूला नहीं बनाएंगे, इस फार्मूले को कॉपी कर लेंगे और कॉपी होने के बाद में इसको नीचे सेलेक्ट कर लेंगे और कंट्रोल we से पेस्ट कर देंगे। इस प्रकार से वो ऑटोमेटिक कैलकुलेट हो जाएगा। अगर हम चाहें इन सभी का मतलब जोड़ निकालना है साथ में सभी को, तो हम लास्ट में कर्सर अपना ऐसे रख देंगे और हम इसके लिए हम जाएंगे फार्मूला और एफ एक्स में जाएंगे, और सिग्मा से भी हो जाएगा, सम के फार्मूले, बहुत सी विधियां इसकी हैं जोड़ने की। सम ले लिया और कर दिया okay and once again okay, इन सब का जोड़ यहाँ नीचे आ जाएगा। तो ये तरीका था, इसको थोड़ा सा और ठीक कर लिया जाए और सुंदर बना लिया जाए। इतना ही सेलेक्ट कर लिया और इसको होम में जा के हम चाहें तो इसका रंग चेंज कर दें। ये मैंने रंग इसका कोई दूसरा डिफरेंट एट्रैक्टिव रंग लगा दिया इसको मैंने। और इसके बाद में इतनी लाइनें मुझे जो ये एक्स्ट्रा मालूम पड़ रही हैं, इसको राइट क्लिक और डिलीट एंड कॉलम। अभी देखने में बस बराबर के हो गए हैं। एंड इसके बाद में अगर हम चाहें सारे प्रोडक्ट को बोल्ड कर दें, और मैंने इसको बोल्ड कर दिया, थोड़ा साइज़ बढ़ा लें ताकि वो इसका जो देखने का जो शक्ल है वो सामने साफ दिखाई पड़े। और इनके फार्मूलों को अगर दो बार क्लिक कर दिया जाएगा तो ये फार्मूले भी आपको दिखाई पड़ेंगे। फिर दो बार क्लिक किया फार्मूले दिखाई पड़ेंगे। तो इस प्रकार से हमने इसको सबको गुणा करवा लिया था। सेम तरीका अगर मान लीजिए हमने इसके अंदर सबको जोड़ने का फार्मूला, मैं अभी इससे पहले बोल दूँ कि हम इसके लिए गए थे फार्मूला एफ एक्स सम ओके ओके, इस प्रकार से ये जुड़ गया। तो आशा करते हैं कि हमारी जो ये वीडियो है कि किसी vastu ki gudankhand vidhi से वैल्यू कैसे निकालते हैं तो समझ में आ गई होगी। इसके अलावा हम आपको जीएसटी वगैरह एक्सेल के अंदर स्टॉक निकालना और बिल्स बनाना ये सब आपको जल्द ही सिखाएंगे। Thank you, देखते रहिए, सब्सक्राइब, सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए। ओके, धन्यवाद, सलाम अलैकुम और नमस्ते।